बॉलीवुड की अपकमिंग फिल्म पानीपत को लेकर पाकिस्तान के एक मंत्री ने नाराजगी जताई है। पाकिस्तान के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री फवाद चौधरी ने ट्वीट कर कहा है कि फिल्म में मुसलमान शासक को जालिम दर्शाने के लिए इतिहास को तोड़ मरोड़ दिया गया है। फवाद चौधरी ने ट्वीट कर कहा है, जब बेवकूफ़ लोग RSS के प्रभाव में इतिहास को फिर से लिखते हैं तो फिर उनसे हम ऐसी ही उम्मीद कर सकते हैं। देखिए आगे आगे होता है क्या। बॉलीवुड फिल्म मेकर आशुतोष गोवारिकर की फिल्म पानीपत अफगानिस्तान के बादशाह अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच पानीपत की लड़ाई पर आधारित है। फिल्म में अब्दाली का रोल संजय दत्त प्ले कर रहे हैं, जबकि मराठा सरदार सदाशिव राव भाऊ बने हैं अर्जुन कपूर। इस फिल्म पर पाकिस्तानी मीडिया की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि फिल्म को लेकर अफगानिस्तान के लोग भी आपत्ति जता रहे हैं। भारत में अफगानिस्तान के राजदूत ताहिर कादरी ने कहा है कि वो इस मामले में भारत सरकार के संपर्क में हैं और उन तक अफगानी लोगों की चिंताओं को पहुंचा दिया गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि इससे पहले संजय लीला भंसाली की फिल्म पद्मावत में मुस्लिम शासक अलाउद्दीन खिलजी को अत्याचारी के रूप में पेश किया गया था।